Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi maths classes. इस वीडियो में हम करेंगे जो हमारा सिक्स चैप्टर है Introduction to Algebra, इसकी हम सारी वर्कशीट्स कर चुके हैं, उसका वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन हमने कर लिया है और अब हम क्या करेंगे, ब्रेन टीजर्स के कुछ क्वेश्चन जितने भी हैं इसमें वो हम करेंगे। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। इसमें भी दो, आपको पता ही है, आप कहीं चैप्टर के ब्रेन टीजर कर चुके हो, तो इसमें जो क्वेश्चन नंबर वन होता है उसके टू पार्ट्स होते हैं, capital A part and capital B part, और कैपिटल ए में भी आगे सब पार्ट्स होते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा एक क्वेश्चन है, टिक द करेक्ट आंसर। आपको चार ऑप्शन दी हुई हैं, आपको इसमें से जो आपका आंसर होगा, सही जो आंसर होगा उसको टिक करना है। Mrs Shalini is P years of age now. Mrs Shalini है कोई, ठीक है, एक लेडी है जिनका नेम है Mrs Shalini, is P years of age now. अब इसका आपको मीनिंग क्लियर होना चाहिए कि जो मिसेस शालिनी हैं उनकी एट प्रेजेंट एज, मीन्स इन्होंने बोला नाउ, तो आज कितनी एज है उनकी, पी ईयर्स ऑफ एज, ठीक है, प्रेजेंट एज कितनी है, P years. Three years ago, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ, देखो वैसे तो हमें टिक ही करना होता है लेकिन हमें पूरा सोल्व तो करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ लिखती हूँ present age, present age of Mrs Shalini, वो कितना है, पी ईयर्स, ठीक है। एक मिनट इसको जूम कर लेते हैं थोड़ा, हाँ जी अब दिख रहा होगा सही। अब हमें बताना है three years ago her age in year was, कि तीन अगो का मीनिंग होता पहले, तो थ्री इयर्स पहले उस, उनकी एज कितनी थी, तो हम यहाँ लिखेंगे three years ago age of Mrs Shalini, ठीक है। तो अब आप ये देखो, मीन्स अगर आप आज टेन ईयर्स के हो, ठीक है, अगर आपकी एज अभी टेन ईयर्स के, तो थ्री इयर्स पहले, तीन साल पहले आप छोटे थे, तो आप उसमें से थ्री क्या करते थे, माइनस, मीन्स आप बोलोगे तीन साल पहले आप कितने ईयर्स के थे, सेवन ईयर्स के। तो ऐसे ही मिसिस, ये जो मिसिस शालिनी है उनकी एट प्रेजेंट एज है पी ईयर्स, तो three years ago, three years ago उन्होंने पूछा, तो तीन साल पहले उनकी एज कम थी। तो यहाँ हमसे पूछा गया है थ्री इयर्स अगो, तो three years ago age of Mrs Shalini, ठीक है, यहाँ अगो आना चाहिए। तो यहाँ से अभी उनकी एज एट प्रेजेंट पी है, तो थ्री इयर्स अगो मीन्स तीन साल पहले होगी, तो उसमें से क्या कर देंगे, माइनस थ्री। तो ऐसा देखो कोई ऐसा आंसर हो आपके पास पी माइनस थ्री ईयर्स, तो ये आपकी थर्ड ऑप्शन है पी माइनस थ्री, ठीक है। तो आपका ए पार्ट का आंसर ये थर्ड ऑप्शन आ जाएगी। नेक्स्ट है बी पार्ट।
If the perimeter of a square is Q metres, ठीक है, then length of each side of each side in metres is. अच्छा, अब आप यहाँ देखो, आपको पता होना चाहिए कि पैरामीटर क्या होता है। अब आप मान लीजिए कि आप एक ऐसा, ये क्या है, पैरामीटर ऑफ स्क्वायर, स्क्वायर है, मैं मान लेती हूँ कि एक स्क्वायर गार्डन है, ठीक है, तो एक गार्डन हो गया ये। अब यहाँ पर आप यहाँ देखो, मान लीजिए कि एक रास्ता है, इसमें पाथ है, ठीक है, आप यहाँ पर खड़े हो, ठीक है, आप यहाँ से यहाँ पर गए, यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ पर आए और वापस उसी जगह आ गए। तो जो ये बाउंड्री होती है, हम बाउंड्री की लेंथ, अगर मैं इसको मेज़र करूँ, यहाँ से यहाँ तक का मेज़र कर लिया, यहाँ से यहाँ तक का, यहाँ से यहाँ तक का, और ये जब हम बाउंड्री को मेज़र कर लेते हैं उसको हम क्या कहते हैं, पैरामीटर, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमें ये जो पैरामीटर दिया है वो किसका है, if the perimeter of a square हमें दिया हुआ है, तो मैं यहाँ लिखूंगी perimeter of square, perimeter of square ये हमें दिया हुआ है क्यू मीटर्स, ठीक है। अब क्योंकि एक लेंथ होती है, जैसे मान लीजिए आपके पास कुछ भी मापने के लिए कोई चीज़ है, इंची टेप है या कुछ भी है, आप उससे अगर आप इसको मे-, मेज़र कर लेते हो तो ये एक लेंथ बनेगी, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं, अ, अ, वो हमेशा मीटर्स में, मीटर्स सेंटीमीटर इसमें होगी, ठीक है। तो अब आप यहाँ देखिए, अब मुझे उन्होंने बोला है then, uh, length of each side is in metre. अब आपको बताना है कि ये साइड कितने हैं, फाइव सिक्स सेवन कितना है हमें नहीं पता। आप एक चीज़ और ही देखो कि जो स्क्वायर होता है उसमें ऑल फोर साइड्स कैसी होती है, इक्वल। अगर ये फाइव सेंटीमीटर है तो ये भी फाइव सेंटीमीटर, ये भी फाइव सेंटीमीटर और ये भी फाइव सेंटीमीटर, सबकी लेंथ क्या होती है, बराबर। तो अब आप ये देखिए कितनी साइड है इसमें, वन टू थ्री फोर, ठीक है। अगर ये एक्स है तो यहाँ पर भी एक्स, यहाँ पर भी एक्स और यहाँ पर भी एक्स, तो मीन्स कितनी बार आएगा, वन टू थ्री फोर टाइम्स आएगा। आपको याद रखना है पैरामीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, फोर मल्टीप्लाई साइड, ठीक है। आपको याद रखना है ये चीज़ कि अगर एक स्क्वायर है उसका पैरामीटर का फॉर्मूला क्या होता है, फोर मल्टीप्लाई साइड। फोर क्यों आया, क्योंकि फोर साइड है, वन टू थ्री फोर, तो फोर मल्टीप्लाई साइड, ठीक है। तो इसका आंसर यहाँ से मेरे पास क्या है, क्यू मीटर्स। अब मुझे यहाँ से मुझे बताना है कि उसकी वन साइड की लेंथ कितनी है, तो मैंने साइड को यहीं पर ही रखा है क्यू, ये यहाँ पर मल्टीप्लाई में आई है फोर, तो उधर जाके किस में हो जाएगा, divided by four, Q divided by four. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो क्यू डिवाइडेड बाय फोर। तो देखो ऐसा कहीं पर आंसर है तो ठीक है, इसका आपको मिलेगा <clears throat> बी पार्ट का आंसर आपका आ जाएगा यहाँ पर क्यू डिवाइडेड बाय फोर होना चाहिए। तो यहाँ पर ये देखो सेकंड ऑप्शन आपके पास है क्यू डिवाइडेड बाय फोर, ठीक है। अच्छा एक चीज़ मैं और आपको बता दूं, इसका आंसर यही आएगा क्यू डिवाइडेड बाय फोर।
ठीक है, तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा second, Q divided by four. एक चीज़ और आप याद रखें, अगर आपको यहाँ पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर बोला गया तो आप पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का ही फॉर्मूला लिखोगे, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल बोला तो आप पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला लिखोगे। ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है। तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट है C part, expression obtained when k is multiplied by 2 and then subtracted from 5 is। अब इसको ध्यान से देखना, देखो जैसा उन्होंने बोला है थोड़ा थोड़ा सा आपको मीन्स एकदम सारा क्वेश्चन एक बार में ही नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा स्टेटमेंट पढ़ो और उसको करो। एक्सप्रेशन ऑब्टेन्ड बाय, एक्सप्रेशन आएगा, चलो ये सारे ही एक्सप्रेशन है, देखते हैं इनमें से कौन सा मैच होगा। When k is multiply by 2, देखो पहले आपके पास क्या है के, ठीक है, उन्होंने बोला इज मल्टीप्लाई बाय 2, इस के को आपको किससे मल्टीप्लाई करना है, 2 से, तो मैंने 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। And then subtracted from 5, और ये जो चीज आई है इसको किस में से सब्ट्रैक्ट करना है, 5 में से, ठीक है। देखो इन्होंने बोला है, अ, when k is multiply by 2, के को मल्टीप्लाई करो 2 से, ठीक है, कर दिया हमने। And then subtracted from means ये जो चीज है इसी को सब्ट्रैक्टेड करना है किस में से, 5 में से, तो इसको मैंने 5 में से इस चीज को सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो देखो क्या लिखेंगे, 5 माइनस 2 मल्टीप्लाई के को हम लिख सकते हैं टू के, क्योंकि यहाँ ये मल्टीप्लाई ये हमें दिख नहीं रहा है, एक्चुअल में यहाँ पर है। तो देखो ये ऐसी हमारी कौन सी ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन हमारा आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है डी पार्ट, हाँ जी देखो इसमें क्या है, number of books, number of notebook bought for rupee T at the rate of rupee forty per notebook is. अब इसको पहले आप इसका मीनिंग क्लियर करो, देखो क्या है, number of notebook bought for rupee T, number of notebook means आपको कुछ नोटबुक्स परचेज करनी है और कितने रुपीज में आपने परचेज की है, फोर रुपी टी। आपने टी रुपीज में कुछ नोटबुक्स परचेज किया, हमें नहीं पता वो 5 नोटबुक आई हैं, 6 नोटबुक आई है, मीन्स टोटल मनी आपके पास कितनी है, टी। ठीक है, मैं यहाँ लिख देती हूँ टोटल मनी हमारे पास कितना है, टोटल मनी रुपी टी। जैसे मान लीजिए कि आप, चलो एक बार इस क्वेश्चन को थोड़ा स्टेटमेंट पूरी पढ़ दूँ, उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा और क्लियर कर दूंगी। At the rate of rupee forty per notebook, इसका मीनिंग देखो क्या होता है, rupee forty per notebook, per notebook means एक नोटबुक, उसकी कॉस्ट कितनी है, रुपी फोर्टी। तो मैं यहाँ लिखती हूँ कॉस्ट ऑफ वन नोटबुक, ठीक है, वो कितना दिया है हमें, रुपी फोर्टी, ठीक है, ये चीज़ हमें अभी दिया। अब इस क्वेश्चन को एक मिनट के लिए यहाँ स्टॉप करो, मैं आपको वैसे एग्जांपल देती हूँ। मान लो कि आपकी मम्मा ने बोला कि जैसे मान लीजिए आपका जब भी आप न्यू क्लास में जाते हो, न्यू सेशन जब स्टार्ट होता है, ठीक है, आप किसी ना किसी बुक शॉप पे जाते हो वहाँ पर, क्योंकि आपको पता है आपकी अलग अलग सब्जेक्ट्स की कुछ नोटबुक्स आपको बनानी है, ठीक है। तो आप क्या करते हो, ऐसा तो नहीं है कि आज मुझे maths की बनानी है तो मैं math की नोटबुक लेके आऊँ, आज मुझे साइंस का काम करना है तो मैं, हम क्या करते हैं स्टार्टिंग में कुछ नोटबुक्स इकट्ठे लेके आते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि आपके फादर ने आपको बोला कि ये लो टू हंड्रेड रुपीज़, आपके फादर ने आपको टोटल कितने रुपीज़ दिए, टू हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। आपके फादर ने बोला कि आप शॉप पर जाओ और फिफ्टी रुपी पर बुक, ठीक है, पर नोटबुक। आपके फादर ने आपको टोटल टू हंड्रेड रुपीज़ दिए और उन्होंने कहा कि फिफ्टी रुपीज़ की जो नोटबुक आती है ना, आप जित फिफ्टी फिफ्टी वाली जितनी आती है उतनी ले आना, ठीक है। आपके फादर ने आपको टू हंड्रेड रुपीज़ दिए और उन्होंने बोला कि मीन्स उन्होंने कहा कि कम ज़्यादा की नहीं लेके आनी है, हर एक नोटबुक फिफ्टी की हो, इतनी नोटबुक्स आप ले आओ, ठीक है। टोटल मनी टू हंड्रेड दी है और ये बोला है कि आपको कितने रुपए वाली नोटबुक लेके आनी है, फिफ्टी रुपये वाली, ठीक है। अब अगर आपसे कोई पूछे कि कितनी नोटबुक्स आपने ले ली होंगी, means number of notebooks, number of notebooks bought की आप कितनी नोटबुक लेकर आए होंगे, तो आपको पता है कि टू हंड्रेड में कितनी आएंगी, जब एक फिफ्टी की है तो टू हंड्रेड में कितनी आएंगी। आप ये देखो टू हंड्रेड को अगर आप क्या कर देते हो, फिफ्टी से डिवाइड कर देते हो, जीरो से जीरो कैंसिल, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, मीन्स आप फोर नोटबुक्स लेकर आए हो, ठीक है। अगर आपको थोड़ा और क्लियर करना है तो सॉरी आपको दिख नहीं रहा, एक मिनट मुझे ध्यान मैंने देखा नहीं। टोटल मनी आपको आपके फादर ने टू हंड्रेड दिया है और ये बोला है कि हर एक नोटबुक फिफ्टी रुपीज़ वाली होनी चाहिए। तो अगर आपके फादर आपसे पूछें कि आप कितनी नोटबुक आप शॉप से लेके आओगे, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, टोटल मनी को एक नोटबुक की जितनी कॉस्ट है उससे डिवाइड कर दो, ठीक है, मीन्स फोर नोटबुक। और क्लियर करना देखो फोर नोटबुक, हर एक नोटबुक है फिफ्टी की, तो टोटल मनी देखो कितनी निकालोगे, जीरो फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, मीन्स टू हंड्रेड की ही आई है, ठीक है। तो कितनी नोटबुक आई हैं, फोर। अब हम कैसे निकाल पाते हैं कि कितनी नोटबुक्स आई हैं, टोटल मनी को एक नोटबुक की कॉस्ट से क्या करना होता है, डिवाइड, जैसे आपने यूनिटरी मेथड किया था, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे number of notebooks, number of notebook bought, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, टोटल मनी को डिवाइड करना है कॉस्ट ऑफ वन नोटबुक से, ठीक है। तो टोटल मनी हमारे पास कितनी है, टी रुपी, ठीक है, और एक नोटबुक की कितनी कॉस्ट है, फोर्टी, तो उसको फोर्टी से डिवाइड करो। देखो ऐसा अगर आपके पास कोई आंसर है तो ये देखो थर्ड है, ठीक है, तो ये आ जाएगी नोटबुक्स।
T divided by forty. अब आपको ये लग रहा होगा कि मैम टी डिवाइडेड बाई फोर्टी का मीनिंग क्या है, ऐसे तो हमने तो नहीं सुनी कि टी डिवाइडेड बाई फोर्टी, लेकिन बेटा ये क्या है, ये अलजेब्रा है, ठीक है। अलजेब्रा आपको ये पता है ये क्या है, लिटरल नंबर है। अब टी की जगह कोई भी वैल्यू आ सकती है ना, मे बी टी की जगह वो हंड्रेड लिखें, फाइव हंड्रेड लिखें, वन लाख लिखें, ठीक है। तो ये यहाँ पर इस ये वेरिएबल है, इसकी जगह कुछ भी आ सकता है, ठीक है। अलजेब्रा में आपको एक्स वाई जेड की टर्म में ही आंसर मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका इसका है ई पार्ट है, ये लास्ट पार्ट है कुछ ए, ए कैपिटल ए पार्ट का। इस वीडियो में मैं आपको यहीं तक करवाऊंगी, ये ला, लास्ट है इसका। इफ यहाँ देखो ई पार्ट में x is six, y is two and z is three, what is the value of the expression. ये आसान क्वेश्चन है। देखो इसमें क्या है, ये जो एक्सप्रेशन है इसको यहाँ लिखो, x y minus x z and divided by z square, ठीक है। ये जो एक्सप्रेशन यहाँ लिखा था मैंने इसको यहीं लिख दिया। अब हमें देखो क्या करना है, एक्स वाई मैंने इनको ब्रैकेट में लिखा है, बताती हूँ मैंने क्यों लिखा है, कोई उससे इफेक्ट तो कुछ नहीं डलता। एक्स की जगह मुझे क्या लिखना है, सिक्स, उसको मैं लिखूंगी ब्रैकेट में। यहाँ पर वाई है, वाई की जगह मुझे क्या लिखना है, टू, यहाँ पर मैंने टू लिख दिया। माइनस एक्स की जगह मुझे क्या पुट करना है, सिक्स, जेड की जगह मुझे पुट करना है थ्री, जो कुछ वैल्यू दी है ना वो पुट कर दो बस, और कुछ नहीं करना है। जेड की जगह मुझे पुट करना है थ्री, लेकिन यहाँ पर three raise to power two है, ठीक है। बस अब आगे क्वेश्चन बहुत ईजी है, सिंपल बस सोल्व करना है। यहाँ देखो अगर दो ब्रैकेट्स ओपन हो रही हैं, अगर बीच में कोई भी सिंबल नहीं है, मीन्स ये क्या है, मल्टीप्लाई। सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करो, six two ज़ार twelve minus six three ज़ार eighteen and divided by three square कितना होता है, नाइन, ठीक है, थ्री स्क्वायर इज नाइन। अब आप यहाँ पर देखो ये जो ट्वेल्व है वो पॉजिटिव है क्योंकि आगे कोई भी सिंबल नहीं है, डिफरेंट साइन है दोनों का, अलग अलग सिंबल है। अच्छा एक और इम्पोर्टेंट चीज़, कई बच्चे इसको ऐसे कैंसिल करते हैं, नाइन वन ज़ार नाइन, नाइन टू ज़ार एटीन, ऐसा नहीं है, ये एक इकट्ठा एक्सप्रेशन है, इसको आपको पहले सोल्व करना ही करना पड़ेगा, अभी आप ऐसे कैंसिल नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो प्लस यहाँ डिफरेंट साइन है, डिफरेंट साइन सब्ट्रैक्ट, एटीन में से ट्वेल्व सब्ट्रैक्ट करो तो देखो कितना आएगा, बड़े में से हमेशा छोटा ही सब्ट्रैक्ट करना है, तो सिक्स आ जाएगा डिवाइडेड बाय नाइन। लेकिन हमें पता है दोनों में ट्वेल्व और एटीन, सिर्फ नंबर देखना है, ट्वेल्व और एटीन में कौन सा बड़ा होता है, एटीन, उसके आगे माइनस का सिंबल है तो माइनस, ठीक है। इसको कैंसिल करो, दोनों ही हमारे थ्री की टेबल में आते हैं, three two ज़ार six, three three ज़ार नाइन, मीन्स आंसर आता है माइनस टू बाई थ्री। देखो अगर कहीं पर ऑप्शन में ऐसा माइनस टू बाई थ्री कहीं पर है तो ये रहा फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है, माइनस टू बाई थ्री। तो यहाँ पर मैंने आपको ये पूरा क्वेश्चन नंबर वन का ये पार्ट करवा दिया है। इस चैप्टर की जो प्लेलिस्ट का लिंक है और ये जो कुछ भी मैंने आपको करवाया है इस, इसका पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। वो आपको पीडीएफ तब मिलेगी अगर आपके मोबाइल में आपने टेलीग्राम चैनल को अपलोड किया हुआ था, क्योंकि मैंने टेलीग्राम पर डाली है अभी, ठीक है। Thank you so much.